Hello everyone, myself Kishore Shekhawat, team physics CLC Sikar, और आज हम सॉल्व करने जा रहे हैं डीसीएम फॉर NEET 2022 और पेपर आपका है ट्वेंटी एट्थ और टॉपिक अपन इसमें कवर कर रहे हैं एमईसी और मैग्नेटिज्म। तो शुरू करते हैं पहला question. A helium nucleus makes a full rotation in a circle of radius 0.8 meter in 2 seconds. The value of magnetic field B at the center of circle. तो आप जानते हैं कोई चार्ज पार्टिकल जब सर्कल में मूव करता है तो उसको अपन as a current carrying loop, उसको अपन धारावाही लूप की तरह से मानते हैं। वो धारावाही लूप की तरह से मानेंगे तो इसके सेंटर पे जो फील्ड होता है वो कितना होता है, और हमको गिवन क्या है इसमें radius 0.8 metre, time period T हमारे पास कितना है 2 सेकेंड। तो हमें इनकी टर्म्स में ही सॉल्व करना है। तो सेंटर पे अपन निकालते हैं मैग्नेटिक फील्ड, तो आपको मालूम है B is equal to होता है mu naught I upon two R. I यहाँ पे करंट वो आपको लेनी है किसकी टर्म्स में, टाइम पीरियड की टर्म्स में, तो mu naught upon two R, और आई होता है हमारे पास चार्ज अपॉन टाइम, ठीक है। तो इसको अपन करते हैं Q upon time period T, value put करेंगे तो देखिए, और यहाँ ध्यान रखना है कि ऑप्शन सारे म्यू नॉट की टर्म्स में, इसलिए इसको बदलना नहीं है। म्यू नॉट, हीलियम न्यूक्लियस का चार्ज कितना, प्लस का टू ई, प्लस का टू ई, तो two into one point six into ten to power minus का नाइनटीन अपॉन ये हो गया आपका टू आर है कितना पॉइंट एट और टाइम पीरियड कितना है साहब टू सेकेंड। अब इसको सॉल्व करेंगे तो पॉइंट एट इंटू कितना हुआ वन पॉइंट सिक्स, टू से टू कैंसिल, तो mu naught into ten to power minus nineteen, right answer इसका हो जाएगा आपका सेकंड, ठीक है। बढ़ते हैं आगे, तो अगला क्वेश्चन आपका है, a coil entrance is wound tightly in the form of a spiral with inner and outer radii A and B respectively. तो क्वेश्चन इस तरह का है, देखो कि हमारे पास ये कोई एक सर्कुलर लूप है, कॉइल है सॉरी, पर वो इस तरह से है कि जैसे मान लो कोई टर्न अपन यहाँ से स्टार्ट किया और इसकी रेडियस से एक सेम मैनर से बढ़ती गई, आपने इसको स्पाइरल रूप में ऐसे फोल्ड कर रखा है, स्टार्ट यहाँ से होती रेडियस आपकी कंटिन्यूसली बढ़ती जा रही है, और ऐसे में इसकी जो इनर रेडियस है वो तो हमको दे रखा है स्मॉल ए, और आउटर रेडियस जो है वो दे रखा है हमको स्मॉल बी। तो पूछा है कि इसके सेंटर पे कितना मैग्नेटिक फील्ड होगा। तो ऐसे में अगर हम लोग इसके सेंटर से, इसके सेंटर से अगर आर डिस्टेंस पे अपन एक ऐसा लूप ले लें, ठीक है, और उस लूप में नंबर ऑफ टर्न्स अपन एज्यूम कर लें डीएन, और फिर हम उसको सेंटर मानते हुए या उसके आधार पे अपन इसके सेंटर पे फील्ड फाइंड कर सकते हैं। तो अगर मान लो मेरे पास स्मॉल आर रेडियस का और डी एन का कोई करंट कैरिंग एक कॉइल बन जाए तो उसके सेंटर फील्ड कितना होता है, वो है देखो mu naught into D N, number of turns D N into I, I मान लीजिए करंट आई है, अपॉन टू आर, आर इसका रेडियस हो जाएगा। अब आपको सबसे पहले तो डी एन निकालना है। डी एन को कैसे निकालेंगे, तो आप देखो ए से लेकर के बी डिस्टेंस, यानी इसको अपन ऐसे कह सकते हैं कि टोटल डिस्टेंस ये यहां से यहां तक का ए है, टोटल कितना बी है, तो बी माइनस ए डिस्टेंस में नंबर ऑफ टर्न्स कितना एन है, तो वन में कितना हो गया N upon B minus A. आपको फाइंड करना है इसमें, मान लो डिस्टेंस इसकी जो विड्थ है उसको अपन डी आर ले रहे हैं, सेंटर डिस्टेंस स्मॉल आर है ये डिस्टेंस, और इसका सेपरेशन जो है या इसकी जो विड्थ है उसको मान लेते हैं डी आर। तो डी आर अगर विड्थ इसकी है तो उसमें नंबर ऑफ टर्न्स कितने हैं, इसको अपन डी आर से मल्टीप्लाई कर देंगे और वो ही हमारे लिए क्या डी एन बन गया। तो डी एन है कितना actually N upon B minus A into D R, ठीक है। इसको अपन यहाँ डी एन से रिप्लेस कर देंगे। तो ये एक्चुअली सेगमेंट का मैग्नेटिक फील्ड है, टोटल आपको फाइंड करना है, उससे पहले अपन इसकी वैल्यू पुट कर देंगे डी एन की, तो म्यू नॉट आई अपॉन कितना है टू आर, और ये हो गया आपका म्यू नॉट, सॉरी सॉरी ये आपका था कितना एन नॉट, एन नॉट नहीं ये N, N upon B minus A, ये एन नॉट नहीं है तो इसको अपन लिख रहे हैं एन अपॉन बी माइनस का ए इंटू डी आर, ठीक है साहब। तो mu naught I into N upon two B minus A, ये सारे कांस्टेंट इनको अपन अलग ले लेते हैं, डी आर अपॉन आर बन गया। इसका हमको करना पड़ेगा इंटीग्रेशन। तो देखें mu naught I I N upon two B minus का ए, और लोग ये आपका डी आर अपॉन आर, इसका इंटीग्रेशन क्या होता है, डी आर अपॉन आर का होता है लॉग ई बेस आर, और जो कहां से कहां तक है, ए से लेकर के बी तक है। तो इसको सॉल्व करेंगे तो लॉग आपका हो जाएगा लॉग आर, तो इसकी अपर लिमिट कितनी बी है, लोअर कितना ए है, तो लॉग बी माइनस ए, वापस इसको अपन चेंज करेंगे तो लॉग बी अपॉन ए, तो mu naught I N upon two B minus A, इसका आंसर अगर आप लिखोगे तो mu naught N I upon two और ये बी माइनस का ए और लॉग ई बेस, ये हो गया आपका बी अपॉन ए। तो टू तो सिर्फ एक ही, ही में है, mu naught N I upon two B minus A log E base B upon A, तो इसका आपका थर्ड आंसर चला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। देखो अगला है straight section P Q. Question simple सा है, यहाँ एक वायर दे रखा है और इस वायर को देखो आप x equal to minus A by two, बिल्कुल एक फाइनाइट लेंथ का वायर है। ये मान लो उसका ओरिजिन है x इक्वल टू जीरो, ये x इक्वल टू माइनस का ए बाई टू और ये हमारे पास है x is equal to plus A by two. और आपसे पूछा क्या है कि x equal to plus A पे, यानी यहां से प्लस ए पे कोई पॉइंट है तो, तो इसकी एक्सिस पे है। हम जानते हैं कोई पॉइंट बायो सावर्ट लॉ के अकॉर्डिंग अगर कोई पॉइंट किसी वायर की एक्सिस पे या उसकी लेंथ पे होता है तो उस पॉइंट पे तो हमेशा मैग्नेटिक फील्ड कितना जीरो हुआ करता है। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट देखते हैं अगले क्वेश्चन में बहुत सिंपल क्वेश्चन है। करंट यहाँ आई फ्लो कर रही है, इसके अपन पार्ट कर दे, मान लो ए और ये बी और ये मान लो सी और ये आपका अगेन डी और डी से ई। तो यहाँ एक स्ट्रेट हाफ स्ट्रेट वायर है, इसको वन मान लीजिएगा, या आपका सर्कल बन गया इसको टू मान लीजिएगा, इसको अपन थ्री मान लें। तो इसको तीन तरह से अपन इसको डिवाइड कर सकते हैं। तीन हमारे पास पार्ट बन गए, इसका नेट आपको फील्ड निकालना है। तो बी इसके सेंटर पे जो बनेगा वो है B one plus B two और प्लस कौन सा बी थ्री। इन सबको हमको वेक्टर सम करना पड़ेगा। अब देखिएगा इस तार का यहाँ जो फील्ड है वो हम राइट हैंड अगर फिंगर रूल से अपन यूज करते हैं तो इसका बी कैसा होगा, अपवर्ड। तो अपवर्ड का मतलब ये कैसा है, डॉट के फॉर्म में। फिर इसका कैसा है, इनवर्ड, ये आपका क्रॉस के फॉर्म में या नेगेटिव उसको मान सकते हैं। अगेन इसका यहाँ पर कितना अपवर्ड, तो ये कैसा है, डॉट के फॉर्म में। तो इन दोनों को अपन सम करके और इसको हमें माइनस करना पड़ेगा। और वैसे देखो ये कंप्लीट वायर इसको एज्यूम कर लो तो ये पूरा एक वायर का बन जाएगा। तो ये बी जो है ड्यू टू हाफ वायर वो होता है कितना, म्यू नॉट आई अपॉन कितना फोर पाई आर. इतना ही इसका है, सेम डायरेक्शन को डबल कर दो आप, और ये किस तरफ हुआ, अपवर्ड। फिर दूसरा इसको अपन माइनस कर लेते हैं पूरा म्यू नॉट आई अपॉन ये हो गया देखो टू are. To से टू इसको अपन कैंसिल भी कर सकते हैं। तो एक्चुअली दोनों कैसे, जीरो नहीं है, इन्फिनिटी भी नहीं है, तो निश्चित रूप से माइनस के साथ है। तो म्यू नॉट आई इसको अपन यहां से उड़ा देते हैं तो टू ही तो रहेगा ना, म्यू नॉट आई अपॉन कितना two pi r, pi r इस टू पाई आर कॉमन ले रखा है, तो यहां बचेगा वन माइनस वन माइनस और पाई। यहाँ एक बड़ी इंटरेस्टिंग थिंग और है देखो कि जैसे मैंने इसमें mu naught I upon two pi r मैंने कॉमन लिया तो शेष रहा वन माइनस का पाई। अब पाई बड़ा है ये छोटा है, इसका मतलब अगर इसको अपन रिवर्स करेंगे तो अब इसकी नेट इंटेंसिटी कैसी आएगी, कागज के तल के लंबवत तो नीचे तरफ आएगी। ये बड़ा वैल्यू है छोटा वैल्यू है, ये मोर ये लेस है, मोर माइनस लेस करेंगे तो अब इफेक्टिव जो इंटेंसिटी डायरेक्शन की होगी वो किसकी है, इसके अकॉर्डिंग, यानी डाउनवर्ड इसका भी ज्यादा है, अपवर्ड कैसा कम है। तो नेट इंटेंसिटी कैसी आएगी, इसको रिवर्स करेंगे डायरेक्शन इसकी कैसी आएगी, क्रॉस के रूप में, यानी तल के लंबवत नीचे आ जाएगी। ओके, पहुंचते हैं अगले क्वेश्चन में।
A current of 5 ampere is pass through a straight wire of length six six centimetre. एक वायर है कोई, उसकी लेंथ कितनी है 6 सेंटीमीटर और उसमें 5 एम्पियर का करंट फ्लो कर रहा है। आपसे पूछा then the magnetic induction at a point 5 centimetre from the either end of the wire is. दो जो इसके सिरे हैं दोनों से ही 5 सेंटीमीटर, इससे भी 5 सेंटीमीटर और इससे भी 5 सेंटीमीटर डिस्टेंस पे कोई पॉइंट है और इस पॉइंट पे हम लोगों को मैग्नेटिक फील्ड फाइंड करना है। तो क्या करें, इसको अगर मिला दो इसके, अब ऐसे केस में ये 6 सेंटीमीटर कितना, 3 सेंटीमीटर कितना, 3, 3 इसके 5 तो ये कितना 4 सेंटीमीटर। अब इसके 4 होने पर यह एंगल कितना हुआ 37 और ये भी कितना आपका हो गया 37। तो अब इसीलिए अपन फाइंड कर सकते हैं, ये जो दो एंगल आपको मिल चुके हैं 37 डिग्री के हैं, तो आपको मालूम है किसी फाइनाइट लेंथ के वायर का जो मैग्नेटिक फील्ड बी होता है वो होता है mu naught I upon 4 pi R. R हमारे पास कितना होगा 4, 4 सेंटीमीटर, ये 4, तो चलो एक बार मैं इसको आर मान लेता हूं, आर इंटू ये साइन 37 प्लस साइन 37 तो 2 साइन 37 और साइन 37 की वैल्यू होती है 3/5। अब इससे इसको अपन सॉल्व करेंगे और सारे ऑप्शन कैसे सीजीएस में है तो कोई इश्यू नहीं है, सीजीएस में इसको कन्वर्ट कर लेते हैं, पहले निकाल लेते हैं इसको एसआई में, फिर उधर लेंगे इसको सीजीएस में। तो mu naught upon four pi कितना होता है 10 की पावर माइनस का 7। एसआई सिस्टम में आई करंट हमारे पास कितनी है 5 एम्पियर इंटू 2 इंटू कितना 3 अपॉन 5 अपॉन are. Are हमारे पास कितना आया 4 सेंटीमीटर, तो इसको ऐसे कर दूंगा 4 इंटू कितना 10 की पावर माइनस का 2, मीटर में कन्वर्ट कर लिया ताकि कोई प्रॉब्लम ना रहे। अब यहां अगर अपन चेक करते हैं तो ये देखो आपका 5 से 5 कैंसिल है, 2 से इसको उड़ा देता हूं, 2 हो गया, इसको उड़ाऊं कितना 1.5 आ गया, 1.5। ये पावर 10 की पावर माइनस का 7 है, 10 की पावर माइनस का 2 है, तो ये हो गया हमारे पास वैल्यू 1.5 इंटू टेन की पावर माइनस का 5। इसको ऐसे कर दूं 0.15 into ten to power minus four tesla. Okay, और 1 टेस्ला इज इक्वल टू होता है ten to power four gauss. तो अगर हम इसको 10 की पावर प्लस फाइव फोर से रिप्लेस करेंगे गाउस के टर्म्स में तो ये इससे कैंसिल हो गया, तो 0.15 गाउस इसका आंसर बन जाएगा। क्वेश्चन फिफ्थ का आंसर आपका हो जाएगा थर्ड। क्वेश्चन फिफ्थ का आंसर हो जाएगा थर्ड। ठीक है जी, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में।
हाँ, अगला क्वेश्चन है question number six, two straight long conductors A O B. यहाँ क्वेश्चन सिंपल ऐसे दे रखे हैं कि हमारे पास दो स्ट्रेट, हाँ अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो क्वेश्चन सिंपल देखें कैसा है कि इसमें दो वायर दे रखे हैं अपने को, फर्स्ट वायर ये है सेकंड वायर, दोनों एक दूसरे के ठीक परपेंडिकुलर है, एक ऊपर दूसरा रखा हुआ है। जैसे मान लो ये आपका ए ओ बी वायर है, दूसरा कौन सा है सी ओ डी वायर। और हमसे पूछा है कि जैसे इसमें करंट मान लीजिएगा कितनी I one current है, इसमें करंट कौन सा है आई टू। और फिर हमसे पूछा ये जा रहा है कि इन जो इसका प्लेन बनता उस प्लेन के ठीक परपेंडिकुलरली ऊपर एक पॉइंट है डी डिस्टेंस पर, तो यहाँ डी डिस्टेंस पे अगर फील्ड अपन देखें तो फर्स्ट वायर का बी कैसा नीचे हुआ और इसका फील्ड कैसा हुआ इस तरफ है, एक तो फील्ड नीचे एक इस तरफ है, दोनों फील्ड आगे 90 पे आगे, एक फील्ड इस तरफ एक फील्ड इस तरफ 90 पे। ये मान लो बी वन ये बी टू, तो नेट कितना आया B one square plus B two का रूट आएगा। तो यहाँ जो नेट इंटेंसिटी आएगी किसी पॉइंट पे जो आपका थ्री डी में होगा, तो उस बी का वैल्यू हमारे पास कितना होगा बी वन स्क्वायर और प्लस बी टू स्क्वायर का रूट। और बी वन बी टू अपन जानते हैं करंट के करंट पे डिपेंड करेंगे, करंट के प्रोपोर्शनल होता है। तो बी वन की वैल्यू हमारे पास कितनी आएगी, वो आएगी mu naught I one upon two pi D. इसका स्क्वायर करेंगे तो I one का स्क्वायर, तो I one square definitely root के साथ कोई आंसर आएगा, आप सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर आपका थर्ड आ जाएगा, है ना। दोनों के स्क्वायर आएंगे, mu naught I upon two by D common आ जाएगा, ये तो पहले से बाहर आएगा, तो ओनली अंदर क्या रहेगा I one square plus I two square, ये आपका आंसर बन जाएगा। अच्छा, ये क्वेश्चन आप जानते हैं बिल्कुल कि अगर किसी करंट कैरिंग कॉइल जो होती है उस कॉइल के ठीक नेबरिंग पॉइंट पे, उसके पास के जो पॉइंट होते हैं उन पॉइंट पे जो फील्ड कितना होता है, तो देख लें। मान लो हमारे पास ये करंट कैरिंग कॉइल है, इसके आर रेडियस है और इसके सेंटर से एक्स डिस्टेंस पे जो अपन क्लास में डिस्कस करते हैं उसके अकॉर्डिंग देखें तो इसका बी जो होता है वो बी होता है आपको मालूम है mu naught N I R square upon two, और ये होता है आपका R square plus X square की power three by two. Approximation अपन करते हैं, अप्रोक्सीमेशन करने के बाद में जो अपने पास वैल्यू आती है वो है delta B upon B naught, और ये होता आपका three by two X square by R square, three by two X square by R square, three by two X जो एस के रूप में ले रखी है, आर हमारे पास ही है, तो इसका आंसर आपका फर्स्ट बन जाएगा। आगे भी इसको और काम में लेना है, आपको निकालना परसेंटेज चेंज में, तो इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा और इसको भी हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, तो ये परसेंटेज चेंज के रूप में भी बन जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, a square conducting loop of side length L carries a current I, the magnetic field at the centre of loop is. एक square loop of side L, हमारे पास एक स्क्वायर लूप है और जिसकी लेंथ कितनी है कैपिटल एल, और मान लो इस तरह से कोई करंट इसमें फ्लो कर रहा है और कैरीज करंट एल, तो आपको इसके सेंटर फील्ड निकालना है। कोई इश्यू नहीं है, करंट अपन दे रखे हैं, तो अगर एक वायर है उसका अपन फील्ड निकाल लें साहब, तो अगर ये स्क्वायर के रूप में तो एंगल कितना 45 डिग्री है, ये भी कितना एंगल आपका 45 डिग्री का है, तो इसका अपन एक सेंटर फील्ड निकालते हैं उतना सबका आएगा। तो जो नेट फील्ड अपन निकालेंगे तो बी जो इसका नेट होगा वो है कितना, 4 into magnetic field of one side, one मान लेता हूं, तो 4 इंटू बी ये है आपका mu naught I upon 4 pi D. D actually यहां से डिस्टेंस है, इसकी साइड एल होने पे एल बाई टू, इसको अपन लिखते हैं एल बाई टू इंटू, उसके बाद देखो आप, तो हमारे पास जो वैल्यू बनने वाली है वो कितनी है, two sine forty five plus sine forty five, two into कितना वन बाई रूट टू। तो आपको तो लेंथ पे इसकी डिपेंडेंस चेक करनी थी, तो आप देखें B naught one upon L यानी लेंथ के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू लेंथ, तो थर्ड इसका आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, two identical wires A and B have the same length L, दो हमारे पास वायर हैं, दोनों की लेंथ कैसी सेम है, मान लो एक लेंथ ये है एल लेंथ का, दूसरा वायर भी कैसा है सेम लेंथ एल का है। Wire A is bent into a circle of radius R, इसको हमने एक आर रेडियस के सर्कल में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। B is bent form a square of side A, ये हमने बनाया एक स्क्वायर जिसकी साइड दे रखी हम लोगों ने ए, लेंथ सबकी बराबर है, आर और ए से कोई फर्क नहीं पड़ना। अच्छा ये ठीक है भाई, तो आपसे if B one and B two are the values of magnetic field, field at the centre of circle and centre of the square, then ratio of B one by B two क्या होगा, इसके सेंटर पे, इसके सेंटर पे फील्ड कितना बनेगा। तो अभी हम सॉल्व कर रहे थे उसी तरह से आप देखोगे तो इसका सेंटर पे तो फील्ड आएगा इसका, वो हमारे पास है मान लो बी वन, और वो है कितना mu naught I upon two R. Clear? R की वैल्यू हमको फाइंड करनी पड़ेगी, तो एल इज इक्वल टू कितना है टू पाई आर, और इसको सॉल्व करने पे हमारे पास आर की वैल्यू कितनी आई एल अपॉन टू पाई। तो आर की वैल्यू अपन यहाँ हटा दें तो आर को अगर मैं यहाँ से रिप्लेस करता हूं, किससे रिप्लेस करता हूं एल अपॉन टू पाई से, ये से कैंसिल हो गया तो पाई चला गया आपका ऊपर, तो वैल्यू है देखो mu naught, mu naught pi into L, mu naught I, sorry sorry mu naught I Mu naught I into sorry mu naught pi into I upon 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 L. ये इसका मैग्नेटिक फील्ड आया सर्कल के सेंटर पे। आपको निकालना है फिर इसके स्क्वायर के सेंटर पे। अभी अपन एंगल चेक कर रहे थे, फोर इसकी साइड्स हैं और उसकी बेस पे अपन याद करते हैं। तो सबसे पहले देखो इसका जो बी टू आएगा वो है फोर इंटू एक साइड का फील्ड और वो है साहब mu naught I upon four pi. अब डिस्टेंस अगर ए के रूप में है तो ए का हुआ हाफ यानी A by two, A by two एक बार मैं लिख रहा हूं, ठीक है जी। ये ए है ना, ए इसको ए जूम कर रखा है। उसके बाद एंगल की बात करते हैं तो ये एंगल कितना 45 45 है, तो टू साइन 45, तो टू और साइन 45 कितना होता है वन अपॉन रूट टू, तो टू बाई रूट टू ये हमारे पास वैल्यू आई। अब ए वैसे है कितना देखो, तो एल को हमने फोर ए के रूप में कन्वर्ट किया है और इससे ए की वैल्यू कितनी आएगी एल बाई फोर। तो आप इस ए को यहां पर रिप्लेस कर दो, कितना हो जाएगा L by four, L by four. चलो यहां इसको लेता हूं एल बाई फोर। अब इसको अपन सॉल्व कर लेते हैं, आपका आंसर है वो आ जाएगा। तो फोर से फोर कैंसिल हो गया, टू चला गया, अब यहां से ऊपर टू ऊपर चला गया तो eight, eight upon root three, eight upon root three. मोटे तौर पे जो अपने पास वैल्यू है वो है, तो आप उसको देख सकते हैं एट अपॉन रूट थ्री। बाकी वैल्यू जो है उसको देखो तो mu naught I, mu naught I, mu naught I upon pi into L, pi into L, इस तरह की हमारे पास वैल्यू आ रही है। तो अब इनका रेशियो हमको चेक करना है, तो रेशियो आप चेक करें। देखो बी वन हमारे पास था mu naught I pi I upon L, तो B one by B two, B one by B two, B one हमारे पास था mu naught pi into I upon L, B two हमारे पास आया एट अपॉन रूट थ्री और mu naught I upon pi, upon pi, ठीक है साहब। तो अब इसमें नीचे एल भी है, ठीक है। अब इसको अपन सॉल्व करते हैं, एल से एल कैंसिल हो गया और ये पाई आपका ऊपर चला जाएगा, आई से आई कैंसिल हो गया, म्यू नॉट से म्यू नॉट कैंसिल हो गया, तो ये हुआ पाई चला गया ऊपर, तो pi square, pi square root three ऊपर चला गया अपॉन एट। तो इसका आंसर अपन चेक करते हैं, Pi square upon root three, root three कहां से आया अभी? रूट बेटा जी रूट इधर two sine forty five, two sine forty five तो उसका वैल्यू था रूट टू, रूट टू, तो ये होगा आपका रूट टू पाई स्क्वायर। अच्छा, अगर इसको अपन यहाँ पे रूट टू से मल्टीप्लाई कर दें, रूट टू से इसको डिवाइड कर दें, तो ऐसे करने पर हो गया वैल्यू, फिर भी कुछ गड़बड़ चल रहा है, कुछ तो गड़बड़ चल रहा है साहब, कुछ तो गड़बड़ चल रहा है। अगेन देखते हैं बी वन हमारे पास कितना आ गया, ये ठीक है, यही कुछ है गड़बड़ है। तो four into mu naught upon this, तो फाइनली जो अपने पास वैल्यू बची थी उसको अपन देखते हैं एक बार। तो मैंने इसको फोर से फोर कैंसिल कर दिया था, टू चला गया आपका एट, अच्छा ये फिर टू ये भी तो रहा था ना, तो four into eight, eight into कितना हुआ सिक्सटीन, तो ये वैल्यू जो आपको दिख रही है वो है सिक्सटीन, सिक्सटीन है तो इसको उड़ाएंगे तो कितना हुआ एट, ओके, तो pi square upon eight root two, बिल्कुल ठीक आपका सेकंड आंसर है वो आ जाएगा। थोड़ी सी कैलकुलेशन में आपको ध्यान रखनी पड़ेगी। बढ़ते हैं आगे, अगला क्वेश्चन देखो। Two long conducting separated, two long conductors separated by a distance d carrying current I1 and I2 in same direction. दो हमारे पास वायर हैं जिनमें समान दिशा में करंट फ्लो कर रहा है I1 और I2। They, they exert a force F on each other, इन पे फोर्स F लग रहा है, तो अगर दोनों में धारा समान दिशा में फ्लो कर रही हो, ऐसे में बल जो होता है वो होता है अट्रैक्शन का, ठीक चार्ज जो होता है ना उनका अपोजिट आप मान लिया करो। तो धारा समान दिशा में है, सेम डायरेक्शन में है, तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इसका होगा F, और इसकी वैल्यू हम लोग अगर डिस्टेंस इन दोनों के बीच की अगर D है तो F ऐसे है कितना, mu naught I one into I two upon two pi into D, two pi into D, और पर यूनिट लेंथ फोर्स अपन निकालते हैं तो हमारे पास वैल्यू आती है ये। लेंथ अगर दे रखी है फाइनाइट तो उसको मल्टीप्लाई कर दो, इतना फोर्स आपका बन जाएगा। Now the current in both of them is double and its direction is reversed. हमने क्या किया, दोनों जो है उनकी, now the current both of them is double and direction is reversed, दोनों दोनों जो धाराएं उनको अपन ने डबल कर दिया, ठीक है, और डायरेक्शन को अपन रिवर्स कर दिया। The distance also increase to three D, distance बदल ली। तो आप ये देखेंगे जो फोर्स है वो प्रोपोर्शनल कितना है, I one into I two upon D है, तो एफ डैश कितना, I dash I two dash upon D dash. इसको अपन चेक करें तो ये हो गया डबल, यहाँ भी कितना डबल, और ये हो गया थ्री, तो actually four upon three, four upon three के अकॉर्डिंग आना चाहिए, ऐसा ऑप्शन है नहीं, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, In arrangement of these three parallel straight wires, हमारे पास तीन वायर हैं और आपसे पूछा है कि length on the magnitude of force per unit length on the wire B, B पे अपने को फोर्स निकालना है। तीन दे रखे हैं current carrying wire, A B और सी, बी पे निकालना है। तो अब देखो यहाँ करंट कैसी, इन दोनों में करंट समान दिशा में है तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा तो एफ। यहाँ दो धारा जैसे कैसे अपोजिट है धारा, इसमें ऊपर की तरफ है, इसमें डाउनवर्ड की तरफ है, यहाँ फोर्स कौन सा होगा, रिपल्सन का आएगा। अब ये दोनों देखो डी डिस्टेंस है, ये एंगल सिक्सटी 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 है, तो ये एंगल कितना हुआ, वन ट्वेंटी हो गया। अब वन ट्वेंटी पे दो अगर फोर्स लग रहे हों समान परिमाण के हों तो नेट फोर्स कितना दोनों में से किसी एक के बराबर आएगा। अभी ये फोर्स भी एफ है, ये भी फोर्स भी एफ है, वन ट्वेंटी के एंगल पे है क्योंकि धारा से बराबर दे रखी है, समीकरण कैसी बराबर दे रखी है। तो ऐसी स्थिति में जो फोर्स आपका होगा एफ, वो है एफ नेट, वो एक फोर्स यानी इन दो में से किसी एक का फोर्स निकाल लो, और वो है कितना, mu naught I one into I two I square upon two pi into D, mu naught I square upon two pi D, mu naught I square upon two pi D. इसका आंसर आपका हो जाएगा इलेवंथ का फोर, ठीक है, फोर्थ इसका आंसर आपका चला जाएगा। ये क्या है, करंट कैरिंग लूप है, करंट कैरिंग सर्किटल लूप यानी परिपथीय लूप है। आप अगर ये जो आपको लूप दे रखे हैं इन सभी लूपों में अगर इन सब की विड्थ सेम हो तो सेंटर पे हमेशा फील्ड कितना जीरो होता है, ये अपन क्लास में डिस्कस करते हैं। पर वो तब होता है जब साथ में इन जो इंटरिंग और जो आपके लिविंग एंड होते हैं उनका भी सेंटर फील्ड कितना जीरो हो। अब ये जो पॉइंट है सेंटर वाला, इसकी लेंथ पे इसके लेंथ पे जीरो है, ठीक है, सही है, जीरो हो गया नेट। यहाँ भी इसका जीरो जीरो ठीक है, इसका भी जितना फील्ड इसका डाउनवर्ड उतना फील्ड इसका अपवर्ड जीरो हो गया। पर इस वाले में इन दोनों सेगमेंट के फील्ड आपके नॉन जीरो होंगे। इस स्थिति में सेंटर फील्ड आपका कैसा होगा, नॉन जीरो होगा, जीरो नहीं होगा। और पूछा क्या है, not zero. Next question देखो, dimensional formula of magnetic susceptibility, dimensionless होता है, सेकंड है। नेक्स्ट चेक करिए, If proton, deuteron and alpha particle enters perpendicularly in a uniform magnetic field, तो दे रखा है काइनेटिक एनर्जी सेम दे रखी है, तो उनका रेडियस ऑफ सर्कुलर पाथ कितना होगा, are is equal to होता है टू एम के का रूट अपॉन क्यू बी, ठीक है। आपको पूछा है इनका रेशियो पूछा है, तो यहां रेडियस आप चेक करें कि रूट एम अपॉन क्यू के प्रोपोर्शनल है, फील्ड सेम है, बाकी सब आपको दे रखा है डिफरेंट। तो radius of proton ratio radius of deuteron ratio radius of alpha, इन सब का निकालना है। तो मास के अकॉर्डिंग वैल्यू निकाल ले, तो रूट ऑफ प्रोटॉन का मास कितना एम पी अपॉन चार्ज कितना ई, ड्यूट्रॉन का मास कितना होता है टू एम पी, तो root two M P upon charge कितना ई, इसका मास कितना फोर एम पी, अपॉन कितना टू ई। अब इसको सॉल्व कर सकते हैं। रूट एम ई को अपन कॉमन ले लें तो यहाँ शेष रहा वन, यहाँ कितना रूट टू, और यहाँ टू अपॉन टू कैंसिल हो गया वन। तो आप देखें रेडियस ऑफ प्रोटॉन और अल्फा की इक्वल है, रेडियस ऑफ प्रोटॉन और अल्फा रेशियो वैसे one root two one, one root two one, fourteen का आंसर आपका हो जाएगा फर्स्ट। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, आंसर की सही है। बढ़ते हैं आगे। ये दे रखा है two particles and B having same charge, charge same दे रखे हैं। ये particles deviates as shown in figure, दो पार्टिकल ऐसे डेविएट हो रहे हैं तो इनमें जो इनकी स्पीड और मास में क्या रिलेशन आएगा वो आपको देखना है। चार्ज इक्वल है। अब देखो फर्स्ट जो बी है इसकी रेडियस कौन सी ये है और ए की रेडियस कौन सी है। आपको साफ यहाँ दिख रहा है कि radius of A is more than the radius of B. Speed और मास के रूप में देखना चेक करना है तो आप देखो रेडियस होता है कितना है M V upon Q B, और इसकी वैल्यू है बी वाले के लिए M V upon Q B. ठीक है साहब। अब चार्ज सबके सेम मैं उड़ा देता हूं, बी सबके सेम मैं उड़ा देता हूं, ओनली एम वी है तो फर्स्ट का मोमेंटम सेकंड से ज्यादा है, ठीक है। पर अब कंडीशंस है, मैन अपने पास आया एम वी ऑफ फर्स्ट यानी A is more than the M V of second यानी बी। अब सारा खेल ऑप्शन का रह गया। अगर मास इनके इक्वल है, मास अगर इक्वल है तो V A more than V B, बिल्कुल ठीक है। वेलोसिटी इक्वल है, मास इक्वल है, पॉसिबल नहीं है। अगर वी ए का वैल्यू वी बी से बड़ा है, वी ए का वैल्यू वी बी से बड़ा है, if V A more than V B then M A is equal to M B. यहां एक थोड़ी सी दिक्कत देखो आप, अगर मास इक्वल है तो ये तो इसका उल्टा हो गया। यदि वेलोसिटी वी ए का वैल्यू वी बी से बड़ा है तो मास कैसे होंगे, इक्वल होंगे। एम ए का इससे वैल्यू छोटा है तो वी ए, ये तो आपका गलत हो गया। अगर स्पीड बराबर है तो बी का मास, सॉरी ए का स्पीड है बी से ज्यादा होगा, ए की स्पीड है वो बी से ज्यादा आएगी। तो इसमें तो आंसर आपका देखो फर्स्ट भी बन गया और थर्ड भी बन जाएगा। ठीक है, थोड़ा सा इसमें दिक्कत रह गई, कोई इश्यू नहीं है, इसका आंसर अपन एक और कर देंगे, फर्स्ट और थर्ड। एक बार पुनः चेक कर लेते हैं। देखो रेडियस इसमें आपको दे रखी है R A more than R B, कोई दिक्कत नहीं है। और मास अगर इक्वल है, मास अगर इक्वल है तो स्पीड जिसकी ज्यादा होगी उसकी रेडियस भी कैसी ज्यादा होगी, वो कोई दिक्कत नहीं हो जाएगा। ठीक है साहब, क्वेश्चन नंबर 15 में थोड़ा सा एक लोचा है, उसको अपन देख लेंगे।
अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। If two streams of protons move parallel to each other in same direction then, दो प्रोटॉन्स की बीम है समान दिशा में गति कर रही है तो धारा भी इसकी समान दिशा में होगी, तो फोर्स ऑफ मैग्नेटिक अट्रैक्शन, और चार्ज प्लस प्लस के हैं तो कूलाम बल कैसा होगा, रिपल्सन का। तो कह रहा है कि magnetic force between them will be zero, कि चुंबकीय बल जीरो है, गलत बात है। Magnetic force between them will be of attractive nature, magnetic force बिल्कुल अट्रैक्टिव नेचर का है। Magnetic force between them will be of repulsive force, गलत है। No Coulomb force act, Coulomb force तो लग रहा है, तो इसका आपका आंसर होगा 16 का सेकंड, 16 का आंसर आपका सेकंड हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। ये क्वेश्चन बड़ा प्यारा है, इसमें आपको दे रखा है ये वायर, एक आप दे रखा है लूप, इसमें करंट फ्लो कर रहे हैं ये। तो आप देखो जो नेबरिंग वायर है उनमें जो धारा कैसी समान दिशा में है, तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, और इन दो के बीच फोर्स कौन सा आपका रिपल्सन का है, पर ये दूर है, यहाँ फोर्स रिपल्सन का कम है, यहाँ फोर्स कैसा ज्यादा है। तो ऐसी स्थिति में जो, हाँ अगेन इसको एक मिनट सॉरी, नेक्स्ट देखते हैं इसको। तो ये सिंपल सा क्वेश्चन है, एक अपने पास स्ट्रेट वायर है, एक दे रखा आपके पास रेक्टेंगुलर लूप, एक आयताकार लूप दे रखा है। आपसे पूछा कि धारा इसमें फ्लो करने पर क्या होगा, तो आप देखें जो इसके पास के तार हैं उन धारा कैसी है, समान दिशा में है, तो इनका चुंबकीय बल कैसा होगा, अट्रैक्शन का, अट्रैक्शन का है, और ये दोनों के बीच की डिस्टेंस कैसी कम है, तो यहाँ इस पे फोर्स मान लो F1 है अट्रैक्शन का, इस पे फोर्स कैसा रिपल्सन का F2 है, दोनों फोर्स कैसे हैं, इक्वल हैं या अपोजिट, सॉरी अपोजिट तो है पर कैसे डिफरेंट है, तो नेट फोर्स इस लूप पे कैसा हुआ, तार की तरफ हो गया, तो इसको छोड़ने पर तार की तरफ आएगा। अब चूँकि जो फोर्स है वो डिस्टेंस पे डिपेंड करते हैं, तो जैसे ही पास आएगा तो इनके बीच का बल आपका बढ़ जाएगा, तो ये एक्चुअली पास तो गति करेगा परंतु वेरिएबल फोर्स से, वो भी कैसा बढ़ते हुए फोर्स से गति करेगा। तो इसमें move towards the wire with variable force, variable force से मूव करेगा, ये इसमें इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट देखो, ये दो वायर दे रखे हैं, आपसे पूछा है कि इनके बीच में force of per unit length है, फोर्स कितना होगा। तो फोर्स अपन जानते हैं वो होता, होता कितना, F by L is equal to mu naught into I, दोनों इक्वल करंट है, अब I square upon two pi D, और फिर सारी निकालनी पड़ेगी। तो इसकी वैल्यू कितनी होती है, two into ten to power minus seven I square, ये है कितना four into four sixteen upon two D, D हमारे पास है टेन, तो टेन की पावर माइनस का वन कर देता हूं, तो सिक्सटीन इंटू टू कितना थर्टी टू, थर्टी टू इंटू कितना टेन की पावर माइनस का सिक्स, पॉइंट अगर यहाँ शिफ्ट करते हैं तो पॉइंट फाइव हो जाएगा, तो थ्री पॉइंट टू टेन की पावर माइनस का फाइव, ये इसका एटीन का आंसर हो जाएगा सेकंड। हाँ जी, अगला क्वेश्चन है, electron is moving on circular path with angular momentum J, then magnetic moment associated with this moving electron will be, उसका मोमेंटम कितना होगा। तो इलेक्ट्रॉन का जो एंगुलर मोमेंटम अपन निकालते हैं एम, वो होता है कितना Q J upon two M. Q कैसा नेगेटिव है माइनस का, तो माइनस का ई एम, तो माइनस का E J upon two M इसका आंसर आपका हो जाएगा। Next, at a place horizontal component of earth magnetic field is this, यानी बी एच आपको दे रखा है point four gauss, angle of dip theta दे रखा है अपने को कितना thirty degree, vertical component of earth, तो आप जानते हैं टेन थीटा या बी वर्टिकल जो होता है, बी वर्टिकल इक्वल टू होता है बी, अच्छा जी आपको पूछा क्या है वर्टिकल कंपोनेंट, तो सॉरी इसको अपन ऐसे करते हैं tan theta is equal to B V by B H, B V by B H. तो हमको पूछा क्या वर्टिकल कंपोनेंट, तो बी वी का वैल्यू कितना हो जाएगा B S tan theta, B V is equal to हो जाएगा B V tan theta, sorry थोड़ी गलती कर रहे हैं, B H tan theta, B H हमारे पास कितना है point four into tan thirty, tan thirty कितना वन बाई रूट थ्री। अब इसको अपन सॉल्व करेंगे तो देखो आंसर आपका point four into one upon root three होता है पॉइंट फाइव सेवन सेवन, इसको अप्रोक्स अपन सिक्स मान लें, six into four twenty four, twenty four के आसपास, और वैसे पॉइंट पॉइंट टू फोर के आसपास, तो इसका आंसर आपका सेकंड है वो हो जाएगा, ट्वेंटी का आंसर है सेकंड। नेक्स्ट देखिए, the angle between magnetic meridian and geographic meridian क्या होता है, एंगल ऑफ डिक्लिनेशन, ट्वेंटी वन का सेकंड आंसर आपका हो जाएगा।
ये बेसिक क्वेश्चन है। चुंबकीय जो प्रवृत्ति होती है किसकी, पैरामैग्नेटिक सबस्टांस की, अनुचुंबकीय पदार्थ होते हैं उनकी जो चुंबकीय पदार्थ प्रवृत्ति होती है परम ताप की व्युत्क्रमानुपाती होती है ना, काई समानुपाती वन अपॉन टी। सेकंड इसका आंसर आ जाएगा। Which the following is true, कौन सा स्टेटमेंट है वो सही है? तो कह रहा है कि ताप को बढ़ाने पे अनुचुंबकीय पदार्थों को का बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में चुंबकत्व बढ़ जाता है। ताप बढ़ाने से तो घटता है, ताप बढ़ाने से घटता है। ताप बढ़ाने से जो डायमैग्नेटिक सबस्टांस है कौन से प्रतिचुंबकीय, उनको बाह्य बी में रखने पर चुंबकीय तो बढ़ जाता है। ताप बढ़ाने से, अब देखो एक तो जो प्रतिचुंबकीय पदार्थ होते हैं उनका जो मैग्नेटिज्म होता है वो ताप पे डिपेंड नहीं करता है, तो गलत है ये। ताप बढ़ाने से प्रतिचुंबकीय पदार्थों को बाह्य बी में चुंबकत्व घट जाता है, गलत है, बी पर डिपेंड नहीं करता है, बी पर डिपेंड नहीं करेगा। ताप बढ़ाने से अनुचुंबकीय पदार्थों का बाह्य बी में चुंबकत्व घट जाता है, उनकी मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी है वो ताप के व्युत्क्रमानुपाती होती है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है और इसलिए वो डिक्रीज हो जाती है। तो 23 का आंसर आपका हो जाएगा 4। ठीक है। Two magnetic field lines never cut each other, simple question है, आपस में कभी काटते ही नहीं है। A positive charge moving towards east deflects towards north due to magnetic field. Direction of magnetic field is, a plus charge है moving east deflects towards north. एक कोई प्लस चार्ज है मूव कर रहा है किस तरफ, ईस्ट की तरफ। देखो मान लो ये तो नॉर्थ है, ये साउथ है और ये आपका है ईस्ट और ये वेस्ट। ये डिफ्लेक्ट्स मूव कर रहा है प्लस चार्ज ईस्ट की तरफ, डिफ्लेक्ट हो रहा है किस तरफ, नॉर्थ की तरफ, यानी इस तरफ फोर्स लग गया एफ, मैग्नेटिक फोर्स लग रहा है इस तरफ। तो आपसे पूछा कि ऐसी कंडीशन में मैग्नेटिक फील्ड किस तरफ होगा, तो आप जानते हैं जो चुंबकीय बल है या मैग्नेटिक फोर्स है उसकी डायरेक्शन निकालने के जो रूल्स होते हैं, या तो अपन लेते हैं फ्लेमिंग का बाएं हाथ का नियम, बाएं से बल, या हम लेते हैं राइट हैंड पाम रूल, दाएं हाथ की हथेली का नियम सबसे इजी होता है, सोरा बोलते हैं इसको, बहुत सोरा है। तो इसकी अपन वैल्यू को या इसके रूल को अपन फॉलो करें तो प्लस करंट की तरफ थंब आपको यूज करना पड़ेगा, फील्ड आपको मालूम नहीं है, फोर्स कैसा अपवर्ड है, तो फोर्स के अपवर्ड होने पर जो मैग्नेटिक फील्ड है जो फिंगर से शो करते हैं, देखो अपने पास दो वेक्टर हैं, मोशन प्लस चार्ज की थंब की तरफ, क्लियर। फोर्स आपको चाहिए नॉर्मल टू पाम, हथेली के लंब के तल की तरफ ऊपर की तरफ फोर्स आपको मिल गया। दो वेक्टर फिक्स होने पे फिंगर्स किस तरफ है, डाउनवर्ड है, तो ये डाउनवर्ड। 25 का आंसर आपका हो जाएगा फोर्थ।
नेक्स्ट अगला क्वेश्चन आपका है, electron accelerated due to potential difference in transverse magnetic field and force F acts on it. If potential difference becomes double then force acting on them क्या होगा? तो हम जानते हैं किसी इलेक्ट्रॉन में जो बल लगता है F, किस पर, मैग्नेटिक फील्ड के कारण मूविंग चार्ज, वो कितना होता है, Q B B sine theta होता है। तो मैक्सिमम फोर्स मान लेता हूँ क्यू बी मान लेता हूँ। अब आप देखो चार्ज को ओनली पोटेंशियल डिफरेंस है ना उसको वेरी कर रहे हैं आप लोग, तो जो we speed होती है वो होती है रूट ऑफ पोटेंशियल डिफरेंस के प्रोपोर्शनल, बाकी सब कांस्टेंट है। तो F प्रोपोर्शनल कितना, रूट ऑफ we हो गया, क्योंकि आप जानते हैं स्पीड v होता है ना, वो होता है two E V by small M का रूट। तो अब आपने पोटेंशियल को डबल किया है तो फोर्स कितना, रूट टू टाइम्स हो जाएगा, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा थ्री, क्योंकि इसको आप सोल्व करेंगे तो F dash upon F is equal to root of V dash by V. V dash कितना है टू, तो टू वी बाई वी, ये कैंसिल तो रूट टू आ गया, तो F dash equal to root two F बन जाएगा। Equal current I is flowing in three infinitely long wire along positive X and Y X and Z direction. यानी ये मान लो एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस और ये आपका है जेड एक्सिस, और इनके अलोंग हमने वायर पुट कर दिया, एक वायर इस तरफ है, एक वायर आपका इस तरफ है, एक वायर है इस तरफ, और करंट इसमें आई फ्लो कर रही है। ऐसे इस तरह से हो गया एक्स एक्सिस, वाई और जेड। अब आपको बोला है कि जीरो जीरो माइनस ए, यानी कोई तार है, कोई पॉइंट है, वो इसके यहाँ माइनस जेड में यहाँ नीचे यहाँ है। अब इस फील्ड देखो करंट फ्लो कर रही है इस तरफ, पॉइंट नीचे है, तो करंट अगर इस तरफ यहाँ पॉइंट अगर नीचे होगा, धारा इस तरफ फ्लो कर रही है, तो अपन रूल से अपन बात करें तो इसमें ड्यू टू प्लस एक्स वाला जो वायर है इसके अकॉर्डिंग आप देखें तो इसमें फील्ड कैसा आया, प्लस जे में आया। तो एक तो प्लस का जे है, तो प्लस का जे तो यहाँ पर भी है, प्लस का जे यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, यहाँ नहीं, इसको उड़ा दो, खत्म। उसके बाद रहा कौन सा, ये वायर, इसकी तो पॉइंट एक्सिस पर ही है, इसका फील्ड कितना खत्म कर दो। फिर रहा कौन सा, ये वायर, इसकी पॉइंट यहाँ है, इसके ठीक पॉइंट यहाँ, तो इसका फील्ड कैसा, माइनस एक्सिस में, तो माइनस आई आएगा। माइनस आई सिर्फ कहां पर है, इस एक में, ये आंसर आपका ठीक है, बाकी सब गलत है, हटाओ सबको, ठीक है, दोनों वेक्टर सेम कर देना, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरह से आपको देखना पड़ेगा। यहां पर भी पूरा खेल आपका वेक्टर क्वांटिटी के रूप में ध्यान करना पड़ेगा। तो एक्चुअली यहां जो दे रखा है ना, ये तो है एक्स एक्सिस, ये ऊपर वाई और ये जेड है। वायर किस तरह से आया है, जेड के पहले समांतर यूं वायर आया यूं, इसको फिर यहां फोल्ड किया गया, फिर एक्सिस के अलोंग जा रहा है। तो इस एक्स वाले का तीन पार्ट है, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। इसका तो फिर जीरो हो गया, ओनली वन और टू का रहा। तो ये आप जब यूज करेंगे तो बी जो इसका है वो कौन सा है, B one plus B two. इनको अलग से पूरा वेक्टर रूप में आपको ट्रीट करना पड़ेगा। बी वन तो वायर पहले आपकी तरफ से यहां आ रहा है, पॉइंट यहां है, तो करंट इस तरफ है, तो फील्ड कैसा, अंगूठे की तरफ मान लो, धारा की तरफ मान लो, तो फील्ड मेरी तरफ हो गया, यानी माइनस आई। तो आई तो माइनस का आएगा साहब, आई तो माइनस का आई आएगा। पहली बात तो इसमें आई है ही नहीं, हटाओ।
इसमें आई है ठीक है, इसमें आई ठीक है, इसमें आई है, चेक कर लो, माइनस का आई, यहाँ आई प्लस का है, पॉसिबल नहीं, हटाओ, यहाँ आई प्लस का, प्लस का है, हटाओ, ओनली बच के आंसर ये, जरूरत नहीं आगे बढ़ने की। नेक्स्ट देखो, radius of current carrying coil is 10 centimetre. अपने पास एक है, उसमें if fractional decrease in field value with respect to center of the coil for a nearby axial point is 1%, एक परसेंट का इसमें फील्ड में डिक्रीमेंट आ रहा है, तो find axial position of that point. जैसे मान लो हमारे पास ये कोई करंट कैरिंग कॉइल है, इसका आर रेडियस है, इसके सेंटर से एक्स डिस्टेंस हमने यूज कर रखी है, और ये पूछा है कि अगर इसके सेंटर से फील्ड जो है यहाँ कितना 1% है वो कम है, 1% डिक्रीज हुआ है, 99% अभी भी इसके पास है, तो स्मॉल चेंज है। स्मॉल चेंज होने पे अपन ने पढ़ा था delta B upon B naught into hundred is equal to, वो होता आपका three by two x square by R square into hundred. ये परसेंटेज चेंज वैल्यू आपकी होती है। बी दे रखा है कितना, 1% डिक्रीमेंट हो गया, तो three by two into x square by R square, x square by R square into hundred. आपको निकालना है एक्स की वैल्यू। पूछा क्या अपने को, पोजीशन पूछिए ना, डिस्टेंस पूछिए एक्स, तो फाइंड एक्सियल पोजीशन, तो एक्स की वैल्यू अपने को फाइंड करनी है। तो टू बाई थ्री, देखो इसको सॉल्व करेंगे तो x square is equal to हमारे पास आया टू बाई थ्री, थ्री कौन सा आर स्क्वायर और इंटू कितना वन अपॉन हंड्रेड। आपको निकालना एक्स, इसका रूट करेंगे तो रूट आप करेंगे, पर एक गड़बड़ मैं यहां कर रहा हूं, two R square, R square कहां जाएगा, ऊपर जाएगा, नहीं तो डायमेंशनली गलत हो जाएगा। अब इसको सॉल्व करेंगे तो देखो यहां से आप चेक करोगे तो x की वैल्यू हमारे पास कितनी, root of two by three R upon ten, ten की वैल्यू अपन पुट करें कितनी, पॉइंट वन या टेन सेंटीमीटर, इसको टेन सेंटीमीटर ही पुट कर दूं, टेन से टेन कैंसिल हो गया, तो root three by two centimetre में इसका आंसर आपका आ जाएगा root three by two, twenty nine का आंसर आपका हो जाएगा फर्स्ट। ओके, नेक्स्ट देखिए, two similar coils of radius capital R lying concentrically with their planes at right angle to each other. The currents flowing in them are I and 2I. दो हमारे पास कोयल हैं, एक मान लो यूं रखिए, एक रखिए यूं, दोनों सेंटर एक ही है, पर रेडियस भी कैसी उनकी सबकी सेम है, आर रेडियस इसकी आर ए, पर इसमें करंट फ्लो हो रहा है आई और इसमें करंट कितना फ्लो हो रहा है टू आई। तो पूछा है कि इसके सेंटर फील्ड कितना होगा। अब दो कोयल हैं, एक कोयल ये है, मान लो इसमें करंट यूं फ्लो कर रही है तो इसका फील्ड मान लो मेरी तरफ आ गया, एक क्यों है इसका फील्ड आपकी तरफ आ गया, दो फील्ड है पर दो 90 पे है। अब 90 पे दो फील्ड होंगे तो उसका सेंटर पे तो नेट फील्ड होगा बी, 90 पे होने पे कितना B one square plus B two का स्क्वायर का रूट आएगा।
तो एक करंट है आई, तो आई का स्क्वायर, दूसरे में टू आई, तो टू आई से फोर, वन प्लस फोर कितना, root five, root five definite है, बाकी तो सब आप चेक कर लेंगे। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा थर्टी का, चेक कर लिया आंसर हो जाएगा भाई। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, two identical short bar magnet each having magnetic moment capital M are placed at distance two D with their axis perpendicular to each other. तो दो बार हैं ये, दो चुंबक हैं, उनका मैग्नेटिक मोमेंट एम है, प्लेस्ड एट डिस्टेंस टू डी, यानी दोनों के सेंटर के बीच का डिस्टेंस कितना है ये आपको दे रखा है टू डी, और इनके एक्सिस आपस में नाइन्टी पे है, तो एक को अपन यहां मान लेते हैं। Magnetic induction at a point midway between, दोनों ठीक बीच वाले पॉइंट पे, तो इसका तो पॉइंट है एक्सियल पॉइंट, तो इसका बी आ गया ये मान लो यहाँ, और इसका इक्वेटर पॉइंट है इसका बी, अगर इसका बी मैं बी मान लूं तो इसका डबल है कितना टू बी, नाइनटी पे है तो B square plus four B square root कितना root five B, root five B, root five B, B किसका, इसके अपने इक्वेटर पे, और इक्वेटर पे होता है B mu naught M upon four pi D cube, तो mu naught M upon four pi D cube, और उसको रूट फाइव से आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो इसका भी आंसर आपका फोर्थ चला जाएगा। थर्टी वन का आंसर आपका है फोर्थ। ठीक है साहब, नेक्स्ट पे पहुंचते हैं। Two like magnetic poles of strength ten centimetre and forty centimetre separated by a distance of thirty centimetre. दो हमारे पास पोल हैं और इनकी पोल स्ट्रेंथ कितनी टेन सेंटीमीटर और फोर्टी फोर्टी दे रखी है, डिस्टेंस उनका है कितना टेन सॉरी थर्टी सेंटीमीटर। दो पोल रखे हुए हैं ऐसे और ये इनका भी इसका सेपरेशन है। तो आपसे पूछा ऐसा कौन सा पॉइंट जहां पे नेट फील्ड कितना जीरो हो जाए, तो ऐसे में आपको मालूम है जो स्मॉल वाला है उसके नियर में होता है पॉइंट, मान लो डिस्टेंस एक्स है तो ये डिस्टेंस कितनी होगी थर्टी माइनस का एक्स। अब चूंकि यहाँ नेट फील्ड जीरो है तो इसका फील्ड इसका फील्ड निकाल लो और सॉल्व कर दो। एक्स हमारे पास वैल्यू है, एक्स का वैसे डायरेक्ट फॉर्मूला पर निकालते हैं तो एक्स का वैल्यू होता है root of sorry thirty upon root, root किससे, ये डिस्टेंस स्मॉल से, तो स्मॉल का डायपोल मोमेंट कितना है दस, तो चालीस अपॉन कितना दस और प्लस का वन, ये इससे कैंसिल, फोर और रूट का टू प्लस वन कितना थ्री, तो थर्टी अपॉन थ्री कितना हो गया दस सेंटीमीटर। पर दस की से दस वाले दस है उससे कितना है बीस सेंटीमीटर, तो टेन से दस स्ट्रॉन्गर पोल से कितना है twenty centimetre, strong at a point twenty centimetre from the stronger pole, इसका आंसर आपका बन जाएगा। नेक्स्ट देखिए, a magnet oscillating in a horizontal plane has a time period of two second.
At a plane where the angle of dip is 30 degree, जहां एंगल ऑफ डिप 30 डिग्री है वहां उसका टाइम पीरियड 2 सेकंड है। 3 second at another place where the angle of dip is 60, the ratio of resultant magnetic field at that places is। तो आपको मालूम है इसका जो B हम लोग टाइम पीरियड निकालते हैं T, वो होता है 2 pi root of I upon M into B H. B H को अपन यहां से रिप्लेस करें तो बी एच होता है B cos theta, B cos theta net B। अब देखो यहाँ सेम मैग्नेट है, 2 पाई कांस्टेंट है, आई बी कांस्टेंट है, एम बी कांस्टेंट है, तो इसको स्क्वायर कर दें हम लोग तो टी स्क्वायर समानुपाती कितना है 1 अपॉन बी कॉस थीटा। आपको बी की स्ट्रेंथ का रेशियो है फाइंड करना है, बी को अपन यहाँ ले आते हैं तो एक्चुअली बी प्रपोर्शनल कितना हो गया 1 upon T square into cos theta. अब इससे अपन इसका रेशियो निकाल लेते हैं, तो देखें B one by B two is equal to B one by B two का वैल्यू आपको निकालना है। तो देखो सबसे पहले टाइम पीरियड का तो रिवर्स में है, तो टाइम पीरियड फर्स्ट का, यानी इसको चलो मैं लिख देता हूं एक बार, ये हो गया T two by T one का होल स्क्वायर इंटू कोस, ये हो गया आपका थीटा टू बाई कितना cos theta one. T two by T one, time period हमारे पास कितना है, फर्स्ट का 2 है, सेकंड कितना 3, तो T two three by two का स्क्वायर इंटू कोस थीटा, पहले है तो कितना आपके पास 30 फिर 60 है, कोस 60 कितना हुआ 1 बाई टू और कोस 30 कितना root three by two, one by two से वन बाई टू कैंसिल हो गया, यह है नाइन अपॉन फोर, तो इसको सॉल्व करेंगे तो नाइन बाई फोर इंटू कितना one by root three, nine by four into one by root three, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा कितना 33 का 3 आंसर, बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट चेक करते हैं, At a certain plane the angle of dip is 30 degree, किसी स्थान पर एंगल ऑफ डिप आपको दे रखा है 30 degree. The horizontal component angle of dip यानी थीटा मान लो आपको दे दिया 30 degree. The horizontal component of earth field यानी बी एच ये दे दिया 0.5। The earth total magnetic field in oersted, तो B H is equal to होता है बी कॉस थीटा। आपको पूछा है यहां से बी, तो बी इज इक्वल टू हो गया B H upon cos theta, B H upon cos theta. तो बी एच जो हमारे पास था 0.5, एंगल कितना 30 degree, B H cos 30, cos 30 कितना होता है root three by two, root three by two. तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये 2 चला गया ऊपर, तो 1 by root three, one by root three, thirty four का आंसर आपका हो जाएगा थर्ड। बिल्कुल इसका आंसर भी थर्ड ही दिया हुआ है, कोई इश्यू वाला केस नहीं है।
नेक्स्ट बढ़ते हैं। Susceptibility of paramagnetic substance at thirty three hundred Kelvin is this, at what temperature will the susceptibility increases to this? कोई इशू नहीं साहब, अपन जानते हैं काई प्रोपोर्शनल वन अपॉन टी, तो किस ताप पर ये हो जाएगा, तो टी जो है वो proportional to one upon chi है, तो T dash upon T is equal to अपन कर दें कौन सा काई अपॉन काई डैश, और इस टी से इसको मल्टीप्लाई अपन कर सकते हैं। तो काई पहले कितनी थी 1.2 point two into ten to power minus का फाइव अपॉन काई डैश जो है 1.8 point eight into ten to power minus का फाइव, और टेम्परेचर कितना था 300 केल्विन। ये इससे कैंसिल हो गया, 1.2 इसको उड़ा दो इससे, छह दूनी बारह, छह तीन अट्ठारह, दो बटा तीन, तो दो बटा तीन इंटू कितना तीन सौ, उड़ाएं इसको कितना हुआ सौ, दो सौ केल्विन, टू हंड्रेड केल्विन। तो 35 का आंसर आपका हो जाएगा सेकंड। बिल्कुल साहब, अगले में पहुंचते हैं। A current carrying loop is placed in a uniform magnetic field in four different orientations, one, one, ये चार दे रखे हैं और आपको पूछा है कि इनकी पोटेंशियल एनर्जी का घटता हुआ क्रम ज्ञात कीजिए, और एंगल दे रखा है बी और इसका एरिया का, ठीक है। तो देखें पोटेंशियल एनर्जी जो हुआ करती है वो होती है U is equal to minus का एम बी एच या बी कॉस थीटा, नेगेटिव में हुआ करती है। एंगल आपको देखना पड़ेगा एम और बी एच का, आपको बी दे रखा है और ये एन जो मैग्नेटिक मोमेंट है उनका मैग्नेटिक फील्ड आपको दिया जा रहा है। तो यहाँ एंगल कितना देखो है 180, 180 होने पर आप चेक करो कोस 180 माइनस का वन होता है, माइनस वन होते प्लस का वन आ गया तो, तो मैक्सिमम हो गई। तो यहां देखो जितना एंगल अधिक से अधिक होगा उतनी एनर्जी कैसी प्लस में आएगी और मैक्सिमम आएगी। तो ओनली आप इसमें एंगल जो है ना उसको चेक कर लें, बड़ा एंगल है 90 से ज्यादा जितना अधिक है उतना ही उसकी एनर्जी आपकी प्लस में आएगी, और एनर्जी में तो साइन बड़ा इंपॉर्टेंट करेगा। तो ये प्लस में सबसे ज्यादा है, वन की सबसे ज्यादा है प्लस में, वन की प्लस में सबसे ज्यादा है, तो वन की तो यहां पर भी है, यहां पर भी है, यहां पर भी है, ये गलत हो गया। उसके बाद एंगल चेक करो तो देखो ये एंगल है उससे 90 से बड़ा, तो फोर, फर्स्ट के बाद फोर आएगा, फर्स्ट के बाद फोर आएगा, कोई रोकने वाला सही नहीं, नहीं है साहब। तो इसका आंसर आपका थर्ड, 36 में आंसर आपका हो जाएगा third. Next, A square current carrying loop is suspended in a uniform magnetic field acting perpendicular to the plane of the loop. If the force on one arm of the loop is F, then net force on the remaining minus F होता है, क्यों नेट फोर्स जीरो होता है।
A closely wound solenoid 80 centimeter long has 5 layers of windings of 400 each. क्या कर रहा है, हमारे पास एक कोई सोलेनॉइड है जिसकी लंबाई दे रखी है हम लोगों को कितनी, L equal to है 80 सेंटीमीटर। इस पर हमने वायर की 5 लेयर है वो लपेट रखी है, 5 लेयर, और हर लेयर में 400 यानी 400 टर्न्स हैं, तो टोटल कितना 400 इंटू 5 कितना, टोटल नंबर ऑफ टर्न्स कितना हो गया 2000। करंट इसमें जो फ्लो करी जा रही है वो कितनी है साहब, करंट है कितनी, देखो 8 एम्पियर। तो हमसे पूछा है current carrying this, estimate the magnetic magnitude of B inside the solenoid near its centre. उसके सेंटर पर कितना फील्ड होगा वो आपको पता करना है। सोलेनॉइड का डायमीटर कितना 1.8, डायमीटर देखो इसके लेंथ से बहुत छोटा है तो उसको अपन मान सकते हैं लॉन्ग सोलेनॉइड। और ऐसे केस में इसका जो बी होता है सेंटर पे होता है mu naught small N into I, तो mu naught into capital N by L into I. Value put करेंगे तो म्यू नॉट हमारे पास है 4 pi into ten to power minus का 7 इंटू नंबर ऑफ टर्न्स कितना हो गया आपके पास 2000 अपॉन लेंथ कितनी है 80 सेंटीमीटर, तो 0.8 इंटू आई, आई हमारे पास है 8, करंट है 8 एम्पियर, 0.8, ठीक है। अगर इस पॉइंट को यहां से उड़ा दें तो ये एक पॉइंट और लगा दो, 8 से 8 को उड़ा दीजिएगा। अब देखो 4 इंटू 2 कितना 8, तो 8 इंटू कितना 3.14, 8 तीन चौबीस, दो पॉइंट समथिंग, दो पॉइंट समथिंग सिर्फ फर्स्ट में आ रहा है, बाकी तो बाद की बातें हैं, पावर से अपन चेक करेंगे तो आ जाएगी। तो 38 का आंसर आपका हो जाएगा फर्स्ट, 38 का आंसर फर्स्ट है, बिल्कुल ठीक है। A uniform E and B are in same direction. A positive charge particle enters in this with velocity this. तो ये तो वेलोसिटी सेलेक्ट की बात होती है, और इस स्पीड से अगर इंटर करेगा तो वो बिना किसी डेविएशन के बाहर निकलेगा, तो it will move in same direction, जैसे मूव कर रहा है उसी तरफ मूव करता जाएगा, बाकी इसमें कोई चेंज नहीं आएगा। Its velocity remains constant. यहां थोड़ा सा एक गड़बड़ है, ये its speed remains constant, it will deflect perpendicularly. एक समरूप ई और बी समान सम आरोपित है, समा, ओ हो हो, एक मिनट रुको, एक मिनट रुको भाई। देखो इसमें क्या दे रखा है अपने को, ई और बी, ई और बी दोनों समान दिशा में है। A positive charge particle enters in this region with velocity, ये तो बोला ठीक है, v equal to A upon B से इसमें इंटर कर रहा है। अब इंटर करने के बाद में और कैसे? टुवर्ड्स सेम डायरेक्शन, जिस तरफ ई और बी है उस तरफ ही इंटर कर रहा है, ये भी साफ साफ लिखा हुआ है। तो ऐसे में बी का तो फोर्स जीरो है, ओनली फोर्स किसका आएगा? इलेक्ट्रिक फील्ड का, क्योंकि आप जानते हैं बी का फोर्स होता है Q B B sine theta, वो थीटा के जीरो होने पे कितना फोर्स हुआ? जीरो फोर्स हुआ। अब ओनली ई यहाँ पे एक्ट करेगा और ई एक्ट करेगा तो ई का तो फोर्स एक्सेलरेट करेगा, इसकी स्पीड तो बढ़ेगी, तो its, its velocity remains constant, its speed remains constant, it will deflect perpendicularly, it will move in same direction. हाँ ये फिक्स है, फोर्स इसमें किस तरफ है? ई की तरफ ही है, तो इस सेम डायरेक्शन में ही रहेगा, इसकी स्पीड कांस्टेंट नहीं रहेगी, इसकी स्पीड वेलोसिटी भी कांस्टेंट नहीं रहेगी, इट विल डिफ्लेक्ट, डिफ्लेक्ट भी नहीं होगा, ये स्पीड बढ़ती हुई से मूव करेगा परंतु डायरेक्शन की क्या सेम रहेगी। तो इसका आंसर आपका फोर्टी का थ्री हो जाएगा। थर्टी नाइन का क्वेश्चन का आंसर है फोर, बिल्कुल ठीक है साहब, कोई इसमें इश्यू नहीं है। अच्छा क्वेश्चन है, if a magnetic, if a magnet is suspended at a angle of thirty degree to the magnetic meridian, तो इसका एंगल कितना है? अल्फा, जिसको अपन डिफ्लेक्ट करते हैं, और needle makes forty five degree angle with horizontal. ये कह रहा है कि अगर किसी मैग्नेटिक नीडल को अपन मेरिडियन से थर्टी डिग्री पे घुमा दें तो ऐसे केस में जो एंगल ऑफ डिप वो कितना? फोर्टी फाइव। तो मैग्नेटिक मेरिडियन से थीटा एंगल पे घुमाने पर ये तो सूडो एंगल ऑफ डिप होता है, तो सूडो एंगल आपको दे रखा है फोर्टी फाइव डिग्री थर्टी से घुमाने के बाद। तो आपको मालूम है कि जो टेन थीटा होता है रियल एंगल ऑफ डिप वो होता है कितना? B B by B H. जब हम याद करते हैं सूडो एंगल ऑफ डिप वो होता है आपका tan theta dash B B dash B B dash, इसको अपन ऐसे कर दें, वैल्यू अपन पुट करते हैं, बी बी कांस्टेंट है, बी एच आपका कोस है, इसको सॉल्व करते हैं तो ये आपका आता है tan theta upon cos, cos alpha. Alpha कितने एंगल से आपने उसको डेविएट किया है। हमसे पूछा actual angle of dip tan theta निकालना है, तो टेन थीटा जो एक्चुअल एंगल ऑफ डिप है वो है सूडो एंगल ऑफ डिप कितना है फोर्टी फाइव डिग्री, तो टेन फोर्टी फाइव वन हो गया। Cos alpha, cos alpha cos thirty कितना होता है आपका रूट थ्री बाई टू, तो थीटा कितना tan inverse, tan inverse root three by two, tan inverse root three by two, ये इसका आंसर आपका बन जाएगा। फोर्टी का आंसर है थर्ड। नेक्स्ट देखो, hysteresis loop for two magnetic materials A and B are, इसमें इसका एरिया ज्यादा है, लॉस ऑफ हीट ज्यादा होगी, यहाँ एरिया बहुत कम है, लॉस ऑफ हीट बहुत कम होगी। इसको अपन यूज करते हैं ट्रांसफॉर्मर की कॉयल और जो अपन मैग्नेट बनाते हैं, मैग्नेटिक इलेक्ट्रिक मैग्नेट बनाते हैं उसमें यूज होता है। और इसका यूज आपका स्थायी जो चुंबक होती है, परमानेंट मैग्नेट होती है, उसमें किया जाता है। तो B for electromagnet and transformers use किया जाएगा।
अगला क्वेश्चन है कि कौन सा इसमें रिलेशन आपका बिल्कुल ठीक है, तो chi M is equal to होता है mu R minus one, chi M is equal to mu R minus one. हाँ जी, अगला क्वेश्चन देखें। क्वेश्चन है एक कोई चार्ज पार्टिकल प्रोटॉन है, दूसरा अल्फा पार्टिकल है, दोनों को आपने फील्ड में इंटर करवाया है ट्रांसवर्स फील्ड में, तो पाथ कैसा होगा आपका, सर्कुलर पाथ होगा, ठीक है। बी दे रखा है अपने को बी और टू बी, पर इसमें कंडीशन दे रखा है कि दोनों की रेडियस कैसी इक्वल है, तो ऐसी स्थिति में काइनेटिक एनर्जी का रेशियो आपसे पूछा जा रहा है। तो सर्कुलर पाथ में जब पार्टिकल सर्कुलर पाथ में मोशन करेगा बी में, तो उसका रेडियस ऑफ सर्कुलर पाथ कितना होता है, टू एम के का रूट अपॉन क्यू बी, ठीक है जी। आपको यहाँ पूछा है रेडियस दे रखी कांस्टेंट, टू वैसे कांस्टेंट है, इसका स्क्वायर करेंगे तो ये हो गया क्यू बी, क्यू बी को इधर ले आऊं तो ये हो गया actually Q square B square, M को ले आता हूं नीचे, ये किसकी काइनेटिक एनर्जी के प्रोपोर्शनल है। अब हमको इसका रेशियो निकालना है, तो के प्रोटॉन रेशियो के अल्फा, तो चार्जेस की बात अपन करें तो ये हो गया ई स्क्वायर, फील्ड कितना पहले का बी स्क्वायर अपॉन मास कितना प्रोटॉन का एम पी स्क्वायर। यदि करते हैं बात किसकी अल्फा की, तो टू ई का स्क्वायर कितना four E square, B double है तो फोर बी स्क्वायर, मास कितना फोर एम पी, तो फोर एम पी, एम पी का स्क्वायर नहीं है, एम पी तो सिंगल ही है ना। अब इसको सॉल्व करेंगे तो E square B square upon M P, तो सबके उड़ा दो, फोर से फोर कैंसिल, तो वन रेशियो फोर, ये इसका आंसर आपका आ जाएगा one ratio four. When a charged particle enters in uniform magnetic field, its kinetic energy remains constant. Magnetic field में काइनेटिक एनर्जी किसी भी सूरत में चेंज नहीं हो सकती। If charged particle moves in a magnetic field B, तो B किस तरफ है, एक्स एक्सिस में, B आपने लगा रखा है एक्स एक्सिस में, और स्पीड कैसी आई और जे, उसका एक कंपोनेंट इस तरफ है एक इस तरफ है, इसके अकॉर्डिंग पाथ सर्कुलर स्ट्रेट लाइन, इसका कौन सर्कुलर, तो मिक्स कितना हेलिकल, हेलिकल पाथ इसका हो जाएगा। हाँ जी, अब इसमें क्वेश्चन है एक conducting rod of length L, mass small m is moving down a smooth inclined plane of inclination theta. यानी कोई हमारे पास एक इंक्लाइंड प्लेन है इस तरह का, इसका एंगल थीटा है, और इस पे कोई एक रॉड है जिसकी लेंथ एल है, मास स्मॉल एम है, वो नीचे की तरफ मूव कर रही है, ये मान लो रॉड है, और कांस्टेंट स्पीड से मोशन कर रही है। स्पीड अगर कांस्टेंट है इसमें नेट फोर्स कितना जीरो है। तो अगर पहले इसका ग्रेविटेशन फोर्स अपन देखें तो नीचे फोर्स आपका हुआ एम जी, एम जी कोस, और ये लग गया आपका एम जी साइन थीटा।
M G sine theta. अच्छा, अब कह रहा है a current I is flowing in conductor in a direction perpendicular to the paper outwards. जो पेपर है उसमें बाहर की तरफ, तो बाहर की तरफ इसमें करंट फ्लो हो रही है डॉट के टर्म्स में। स्पीड इसकी है आपकी इस तरफ v, तो करंट कैरिंग ठीक है साहब, इतना कोई दिक्कत नहीं है, करंट इसमें बाहर की तरफ फ्लो हो रही है। A vertically upward magnetic field B exist in space, जो स्पेस आपका दे रखा है उसमें वर्टिकली अपवर्ड हमने फोर्स अप्लाई कर रखा है, तो ऐसे में इस पे जो मैग्नेटिक फोर्स है वो किस तरफ लगता है, तो करंट है बाहर की तरफ, करंट हो गया ये, और मैग्नेटिक फील्ड आपका ऊपर की तरफ, मैग्नेटिक फील्ड है आपका ऊपर की तरफ, तो इसमें डायरेक्शन कैसे चेक करते हैं इसको देखते हैं अपन। हाँ, तो इसमें एक थोड़ा सा करेक्शन है क्वेश्चन में कि एक्चुअली करंट तो दे रखा है, वो दे रखा है कैसा, तल के लंबवत बाहर की तरफ, करंट इसमें फ्लो करना है तल के लंबवत अंदर की तरफ, बी लगा रखा है अपन ने ऊपर की तरफ, बी अगर ऊपर की तरफ है करंट अंदर है, तो फोर्स लग गया आपका इस तरफ यूँ एफ, और फोर्स है कितना I L B, क्योंकि अगर ऐसा फोर्स नहीं होगा तो ये कांस्टेंट स्पीड से मूव नहीं कर सकता, क्योंकि इस करंट इस फोर्स को बैलेंस करने के लिए आपको एक फोर्स का कंपोनेंट चाहिए। तो कोई दिक्कत नहीं है साहब, आप चेक करो। तो अगर आप इसमें देखें तो ये एंगल कितना है थीटा, तो ये पूरा 90 है, तो ये 90 माइनस का थीटा तो होगा, थीटा हो गया। इसका अपन कंपोनेंट करेंगे तो I L B ये हो गया cos theta, I L B sine है वो जो नॉर्मल फोर्स है इसको और स्ट्रॉन्ग करेगा, कोई इशू नहीं है। तो अब इसको चेक करेंगे तो हमारे पास वैल्यू कितनी है, देखो M G sine theta is equal to हो गया I L B cos theta, और इससे हमको निकालना है मैग्नेटिक फील्ड बी, तो बी है साइन अपॉन कॉस टेन, तो M G upon I L, sine upon cos क्या हो गया tan theta, M G upon I L tan theta, M G upon I L tan theta, 46 का आंसर आपका हो जाएगा 2, बिल्कुल ठीक है। बढ़ते हैं अगले में। क्वेश्चन है कि an electron moving with speed u along the positive x axis, plus x में इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है, बी लगा रखा है नीचे, अब इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है इस तरफ तो करंट इसकी हुई इस तरफ, तो ये डेविएट होगा नीचे, डेविएट नीचे होगा तो इस तरह से मूव होता हुआ बाहर आएगा, ठीक है। जब बाहर आएगा वापस इस पॉइंट पे तो ये y कैसा है, y है लेस देन जीरो या नेगेटिव है, और मैग्नेटिक फील्ड से स्पीड कभी वेरी नहीं करती है, तो स्पीड जो v यहाँ निकलती है वो u के बराबर आएगी, तो v is equal to तो u है, पर y जो वैल्यू है वो कैसी है, नेगेटिव है, जीरो से छोटा, v is equal to u, y less than zero.
A long straight wire along the z axis carries a current I in the negative z direction. जैसे मान लो ये x axis, y axis और z axis, यहाँ कोई वायर रखा है, उसमें करंट कैसी डाउनवर्ड है। आपसे पूछा कोई पॉइंट है, the magnetic field B at a point having coordinates x y on the z zero, यानी इसी प्लेन में यहाँ कोई पॉइंट है और इस पॉइंट को आप देखें तो ये डिस्टेंस इसकी x होगी, डिस्टेंस कौन सी इसकी y है, और यहाँ भी जो पॉइंट है इस पे आपको फील्ड है वो फाइंड करना है, करंट है डाउनवर्ड, तो इसका फील्ड कैसा हुआ, इसके ठीक 90 पे इस तरफ, ये बी। अभी डिस्टेंस x और y तो ये डिस्टेंस r हो गया, r actually है कितना, x square plus y square का रूट, तो इसकी वैल्यू जो अपन निकालेंगे ना b की वैल्यू, वो है mu naught I upon two pi, r हमारे पास कितना है x square plus y square का root, mu naught I upon two pi x square plus y square का रूट आपके पास वैल्यू आ गई। ठीक है, अब इसको सॉल्व करना हमको पड़ेगा कैसे, वेक्टर फॉर्म दे रखे आंसर। वेक्टर फॉर्म में आप देखो तो अगर मैं इस एंगल को यहां थीटा मान लूं, इस एंगल के थीटा होने पर ये वाला कितना 90 माइनस थीटा हो गया, ये आपका हो गया थीटा, ये पूरा एंगल थीटा है। ठीक है, तो अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे, तो इस एंगल के थीटा होने पर इसके अपन कंपोनेंट करते हैं, तो एक तो हो गया बी कॉस और ये हो गया आपका B sine theta, B cos और B sine theta. B sine x axis में है, बी साइन कॉस कैसा है माइनस जे में। तो अगर पहले तो इनको ये चेक कर लें तो एक तो है कंपोनेंट आई तो प्लस का है और जे माइनस का, जे माइनस का, आई प्लस का, जे माइनस का, यहां पर दो आ गया ऑप्शन, अब दिक्कत हो गई, वाई आई के, अच्छा कोई दिक्कत नहीं है। तो ये इसका खेल आपका रहा। तो अब इसको अपन चेक करेंगे तो बी साइन थीटा और बी कॉस थीटा, चलो तो वेक्टर फॉर्म में आप लिखोगे तो बी इसको अपन लिखें बी, तो क्या लिखें देखो B sine theta i cap, B sine theta i cap और नीचे आपका B cos theta j cap. ठीक है, ये आपकी गणना रही। बी को अपन कॉमन ले लें तो कॉमन तो हमारे पास कितना mu naught I upon two pi root of x square plus y square आ गया। अब इश्यू ओनली है साइन थीटा का और कॉस थीटा का। साइन और कॉस की वैल्यू कितनी आती है वो देखें आप। हमारे पास ट्रायंगल देखो ये वाला है, इसमें ये है आपके पास एक्स है, ये वाई और एंगल थीटा है। तो अगर हम साइन की वैल्यू आपसे ये मान लो आर है, तो साइन की वैल्यू कितनी है, साइन थीटा इक्वल टू है वाई बाई are. तो पहले में वाई आएगा, यहाँ y into i, y i cap, y i cap, ये एक्स है, तो ये आपका फर्स्ट है वो सही हो जाएगा।
Charge Q moves with its velocity of 2 meter per second along x axis, x axis move कर रहा है, तो आपसे पूछा है कि इस पे फोर्स एक्स पे अगर मूव कर रहा है तो एक्स का फोर्स जीरो है, तो फोर्स ओनली जे और के का रहेगा। तो निश्चित रूप से किसी एक अक्ष में तो है नहीं, कोई प्लेन में आएगा। ये बोला कि एक्स अक्ष में ये है प्लेन में, बिल्कुल प्लेन के अंदर फोर्स आ जाएगा। ये particle with this charge and this mass इधर रखें अपने को, तो the force on the particle is, particle पे फोर्स कितना वो आपको बताना है। चलो तो पूरा पढ़ना पड़ेगा साहब। एक कण जिसपे इतना आवेश है, जिसका द्रव्यमान कितना इतना है, वाई अक्ष की दिशा में गति कर रहा है, ये इस तरफ कण है, ये लो साहब, ये वाई अक्ष में गति कर रहा है, स्पीड दे रखी है, बी दे रखा अपने अक्ष दिशा में, तो कण पे लगने वाला चुंबकीय बल कितना होगा? आवेश यूं बी इस तरफ, तो माइनस के की दिशा में, माइनस के की दिशा में, माइनस के में तो एक ही ऑप्शन है और कोई है ही नहीं, तो वैल्यू आप इसकी निकाल लेना। एफ इज इक्वल टू कौन सा, only Q V B, Q V और बी सब दे रखे हैं, आप इसकी वैल्यू निकालेंगे तो आ जाएगा। डायरेक्शन इसमें इंपॉर्टेंट होती है, चेक कर लेंगे। In cyclotron the angular frequency, तो साइक्लोट्रॉन की एंगुलर फ्रीक्वेंसी पर निकालते हैं तो आपको ध्यान होगा उसका टाइम पीरियड होता है two pi M upon Q B, और इसका ठीक उल्टा, तो जैसे ओमेगा अपन कहें तो कितना होता है टू पाई अपॉन टी। तो आप देखो कहीं पर इसमें मोशनल पैरामीटर्स नहीं होते, स्पीड पे डिपेंड नहीं करता, इंडिपेंडेंट स्पीड पे, बाकी मास पे, चार्ज पे, फील्ड पे डिपेंड करता है। A beam of helium atoms with velocity this enters normally into a field of this, the radius of the circular path will be. तो beam of helium atom with velocity this enters normally into a uniform B, the radius of the circular path will be. Helium atom तो, तो उदासीन है, ये मूव करेगा स्ट्रेट पाथ पे, तो रेडियस कितनी आएगी, infinite. An electron enters in uniform magnetic field at angle theta then its, ये बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। आपने लगा रखा है मैग्नेटिक फील्ड, मान लो इस तरह से फील्ड लगा दिया, या इसको अपन ऐसे मान लें, देखो मान लो अपन ने फील्ड यूं लगा रखा है और इस फील्ड के साथ थीटा एंगल पे, थीटा दे रखा है, नहीं थीटा दे रखा है, ये थीटा तो अब होता है, थीटा इतना भी हो, 90 भी हो, 90 से बड़ा हो, तो अगर थीटा 90 से छोटा है तो पाथ कैसा होगा, बी लगा रखा हम लोगों ने अकेला, तो ये कह रहा है कि will be linear, तो एंगल तो कितना भी हो सकता है ना, कि रेखीय ही होगा, जरूरी नहीं है। Will be helical, ये कह रहा है कि हेलिकल ही होगा, हेलिकल तो तब होगा जब ये एंगल आपका 90 से छोटा हो, 90 के कम 90 से बड़े होने पर हो जाएगा। मे बी सर्कुलर, अगर ये 90 से इंटर करता है थीटा तो 90 भी पॉसिबल है। हाँ ये कहे अगर बिल्कुल हाँ साहब की 90 अगर इंटर करता है तो सर्कुलर हो सकता है, बिल्कुल है। मे बी पैराबोला, पैराबोला इसमें पॉसिबल नहीं है।
ओनली मैग्नेटिक फील्ड होगा तो वहां पाथ या तो कैसा है सर्कुलर, या पाथ कैसा हेलिकल, या कौन सा स्ट्रेट लाइन। जीरो डिग्री पर है, वन एटी पे है स्ट्रेट लाइन, नाइनटी पे है सर्कुलर। अदर देन दिस क्या होता है, हेलिकल पाथ होता है। तो यहाँ संभावनाओं के आधार पर क्वेश्चन का आंसर आपका मे बी सर्कुलर। अच्छा, an electron beam pass through a magnetic field of this and electric field of this, और ये तीनों आपस में 90 पे, if path of electron remains undeflected calculate speed. तो ऐसे में तो वेलोसिटी सिलेक्टर बन गया, और वेलोसिटी सिलेक्टर में जो स्पीड होती है वो कितनी होती है, E upon B. E upon B अपन निकाल लेते हैं। ई हमारे पास कितना है 3.2 इंटू टेन टू पावर एट, और ये है टू इंटू कितना टेन की पावर माइनस का थ्री, तो ये हो गया सेवन, तो वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर सेवन, one point six into ten की पावर सेवन, और इसको हटाओ तो यहाँ टेन की पावर सिक्स, सिक्सटीन इंटू टेन की पावर सिक्स मीटर पर सेकंड आप इसका आंसर देख सकते हैं। 54 का आंसर आपका हो जाएगा third. A wire of length L carries a current I along the y-axis. A magnetic field exists which is given by this. Find the magnitude of the magnetic force acting on the wire. Y axis में कोई तार दे रखा है, फील्ड आप लगा रखे हैं, X में भी है, Y में भी है और Z में भी है। तो जो इसकी तरफ उसका फोर्स जीरो आएगा, बाकी दो का तो फोर्स आएगा, दोनों फोर्स 90 पे आएंगे, 90 पे तो रूट टू आएगा, कोई इश्यू नहीं है, डेफिनेटली है। A rectangular coil of 100 turns has length 4 centimeter and width 5 centimeter. It is placed with its plane parallel to uniform magnetic field and current of 2 ampere is sent through the coil. Find the magnitude of magnetic field B if the torque acting on coil is 0.2 Newton meter. तो ऐसे में जो टॉर्क अपन लगाते हैं, टॉर्क कितना एन आई ए बी। तो आपको बोला है कि 100 घेरों की एक आयताकार कुंडली है, 4 सेंटीमीटर और ये इसकी लंबाई चौड़ाई दे रखी है, तो एरिया हमारे पास हो जाएगा 4 इंटू फाइव इंटू टेन की पावर माइनस का 4 मीटर, मीटर स्क्वायर। बी हमको दे रखा है, सॉरी 2 एम्पियर करंट आपको दे रखी है। बी का परिमाण ज्ञात करो, कुंडली पर बला गुण कितना 0.2 न्यूटन मीटर है, और समांतर रखी है, कुंडली है बी के समांतर है, समांतर होने पे उसका एरिया और आपस 90 डिग्री पे हो जाएंगे, 90 पे होने पे टॉर्क का मैक्सिमम है, तो आपको बी फाइंड करना है, तो टॉर्क अपॉन कितना एन आई ए। टॉर्क हमारे पास है 0.2 अपॉन नंबर ऑफ टर्न्स दे रखे हम लोगों को कितने 100, करंट कितनी है देवताओं 2 एम्पियर, और जो एरिया है वो है 20 इंटू टेन की पावर माइनस का 4।
इसको हम करते हैं सॉल्व। पॉइंट को यहाँ से उड़ा दूं तो हो गया वन अपॉन टेन, टू से टू को उड़ा देते हैं। अब चेक करते हैं नीचे तो दस की पावर दो और ये तीन, यहाँ बचा ओनली, और ये चार, पूरा कैंसिल, वन अपॉन टू, तो पॉइंट फाइव टेस्ला, तो पॉइंट फाइव, फिफ्टी सिक्स का आंसर आपका है फोर। नेक्स्ट बढ़ते हैं। A beam of particles with speed of this, ये सब दे रखा आपने को। Radius of curvature of path is, आपको रेडियस ऑफ कर्वेचर पूछा गया है तीस डिग्री पे पथ की वक्रता त्रिज्या, तो r is equal to M V sine theta upon Q B. इससे इसको अपन आंसर निकालेंगे तो आपका आंसर है वो पॉइंट फोर थ्री सेंटीमीटर के आसपास आ जाएगा। नेक्स्ट है कि for which figure the net force on the charge may be zero, तो चार्ज पे फोर्स जीरो होने के लिए तीनों नाइन्टी पे होने चाहिए। ये दो नाइन, दो दे रखे हैं समांतर, यहाँ दो दे रखे हैं समांतर, ये तो तीनों नाइन्टी पे हैं, पॉसिबल है। तो इसमें से किसी एक को अपन चेक कर लेते हैं। जैसे मान लो इसको देखो आप, चार्ज पार्टिकल क्यू कुछ दे रखा नहीं होता तो उसको अपन प्लस मानते हो। वैसे भी वेलोसिटी सिलेक्टर की जो कंडीशन होती है चार्ज की नेचर पर डिपेंड नहीं करती, चाहे प्लस हो चाहे माइनस हो। तो यहाँ अगर देखो तो मान लो प्लस, इसको मान लो अगर मैं एक बार प्लस मानने पर ई दे रखा है इस तरह, तो फोर्स आपका इस तरफ आ गया एफ ई। तो अब मैग्नेटिक फोर्स है वो जीरो, टोटल फोर्स जीरो होने के लिए मैग्नेटिक फोर्स आपको डाउनवर्ड चाहिए। तो ध्यान करें बी किस तरफ है, जेड एक्सिस, बी मान लो इस तरफ मान लिया, और करंट इस तरफ हो गया तो फोर्स लग गया नीचे, बिल्कुल ठीक है। यहाँ पे फोर्स आपका लग गया मैग्नेटिक फोर्स, दोनों वन एटी पे है तो नेट फोर्स आपको जीरो बन जाएगा। तो सेकंड इसका आंसर चला जाएगा। Next, a proton and alpha particle enters in uniform field B, velocity v to v, ये सब दे रखे हैं। Ratio of time period of one cycle will be, time period होता क्या है, t is equal to होता है आपका two pi m upon Q B, ठीक है जी। तो इसमें स्पीड भी डिफरेंट दे रखी है, एंगल भी दे रखे हैं, बहुत सा एंगल पे डिपेंड करता नहीं है, तो ओनली डिपेंड कर रहा किस पे है, और बी दे रखा आपको सेम, तो टी समानुपाती हो गया आपका एम अपॉन क्यू। तो देखिए टी प्रोटॉन अनुपात T alpha is equal to M P upon E, ratio alpha particle charge कितना, मास कितना, four M P upon two E, M P से ये कैंसिल हो गया, ये हो गया टू, तो आपका आंसर है वन रेशियो टू। तो फिफ्टी नाइन का आंसर हो जाएगा फर्स्ट, बिल्कुल ठीक है साहब। अब पहुंच गए अपन लास्ट क्वेश्चन पे। Three close loop are of same wire, same type wire are shown in figure if area of each loop is same and सबके तो क्षेत्रफल बराबर है और साफ साफ लिखा है कि same current loops are same then which will experience maximum torque in same end field, पर same loop in same end current through, Area of each loop is same and current, current through all loop are same, current समान दे रखी है तो टॉर्क कितना आएगा? तो टॉर्क हम पढ़ते हैं N I A B. Current same दे रखी है, बी समान लगाए रखा है, एरिया भी समान है, तो टॉर्क सबको बराबर आएगा, तो 4 इसका आंसर आपका सही चला जाएगा। ठीक है, और इसी के साथ इस सॉल्यूशन को अपन समाप्त करते हैं। ओके, थैंक यू, जय CLC.